सर्दियों के लिए आज हम बनाएंगे एक ऐसी हेल्दी ड्रिंक जो आपके इम्यून सिस्टम को बहुत स्ट्रॉन्ग बनाएगा और आपको हर बीमारी से भी दूर रखेगा। सबसे पहले एक कढ़ाई में हम डालेंगे मखानास और मखानास को हम रोस्ट करेंगे तीन से चार मिनट। मैं कभी भी इन्हें घी में रोस्ट नहीं करती because आप जितना घी डालेंगे ये उतना ही अब्जॉर्ब कर लेंगे। तो आप देखें इस पॉइंट पे जब आप मखाने को हाथ से क्रश करेंगे तो वो परफेक्टली हो जाएगा। ये साइन है कि मखानाज आपके कुक्ड हैं। इसको अब आप निकालें एक बोल में और उसी कढ़ाई में हम डालेंगे बहुत थोड़ा सा घी, उसी के साथ लंबे कटे बादाम, अखरोट और पिस्ता। घी हमें बहुत ज़्यादा नहीं डालना, सिर्फ इतना डालना है कि हमारे नट्स उसमें रोस्ट हो जाएं। यहाँ काजू डालना मैं भूल गई थी तो ये भी मैंने अभी ऐड किया है। इसको भी हम भुनेंगे एक से दो मिनट। आप अपनी पसंद के कोई भी नट्स इसमें डाल सकते हैं। मैं जनरली नट्स लंबे लंबे काट के डालना पसंद करती हूँ क्योंकि जब आप ये winter milk पियेंगे तो जब ये मुंह में आते हैं ये बहुत ही बढ़िया लगते हैं। तो आप देखिए इसमें हल्का गोल्डन ब्राउन कलर आ गया है। उसी के साथ मैंने डाली है किशमिश और खजूर। खजूर के मैंने छोटे-छोटे पीसेस कर लिए हैं। ये इस winter milk में बहुत अच्छा टेस्ट और फ्लेवर देंगे। आप इस recipe को कौन सी सिटी या कंट्री से देख रहे हैं मुझे लिखकर ज़रूर बताएं। अब हम इसमें डालेंगे दूध और दूध डाल के हम इसको नट्स के साथ कुक करेंगे ताकि जो नट्स का फ्लेवर है, जो रिचनेस है, वो milk में कम्प्लीटली आ जाए। तो हम इसे एक से दो अच्छे बॉयल्स आने देंगे। अब जब तक ये दूध हमारा बॉईल हो रहा है हम इसमें ऐड करेंगे एक ऐसा इंग्रेडिएंट जो इस winter milk का टेस्ट बिल्कुल दुगना कर देगा। तो यहाँ मैंने लिया है custard powder. इसमें अब हम डालेंगे ठंडा दूध। custard powder में हमेशा ठंडा दूध डालें, गर्म नहीं डालें, वरना इसमें गुठलियाँ पड़ जाएंगी। तो इस सबको अच्छे से मिक्स करें। ये custard powder आप स्किप नहीं करें, ये इस winter milk में बहुत अच्छी क्रीमीनेस ऐड करेगा और थिकनेस भी। तो देखें ये अब बिल्कुल तैयार है। अगर हम दूध को देखें तो इसमें अच्छे बॉयल्स आ गए हैं और नट्स भी हैं हमारे, वो इस पॉइंट पे सॉफ्ट हो गए हैं। इसमें अब हम डालेंगे हमारा कस्टर्ड का मिक्सचर। आप हमेशा कस्टर्ड डालते वक्त स्पून को हिलाते रहें वरना इसमें गुठलियाँ पड़ सकती हैं। तो हम इसे दो से तीन मिनट तक और कुक करेंगे ताकि ये जो milk है हमारा वो स्लाइटली थिक हो। इसके बाद हम इसमें डालेंगे कुछ स्पाइसेस। जी हाँ, winter milk बना रहे हैं तो स्पाइसेस डालना बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपको गला ख़राब है, खांसी है या किसी भी तरह से आपको अच्छा नहीं लग रहा, आप ये winter milk पियेंगे स्पाइसेस के साथ तो ये आपको बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट्स देगा। तो आप देखें, अगर मैं आपको टेक्सचर दिखाऊं, ये ऑलरेडी हमारा गाढ़ा होने लगा है।
अब दूध को मैंने एक से दो मिनट तक बॉईल कर लिया है। सबसे पहले मैं इसमें डालूंगी हल्दी पाउडर। जी हाँ, हल्दी बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट्स के साथ आती है, तो आप इसे ज़रूर डालें। उसी के साथ मैंने डाला है इलायची पाउडर और काली मिर्च। अब मैंने डाली है चीनी। काली मिर्च आप ज़रूर डालें। काली मिर्च का जो पाउडर है वो बहुत बेनिफिशियल होता है। अगर आपको गले में खराश है या खांसी है तो ये वो सब क्लियर करेगा। आप इस सबको अच्छे से मिक्स करें और जो साइड में मलाई भी है आप उसको निकालें तो आपका बहुत ही thick and creamy healthy nuts वाला दूध बनके तैयार है। अब आखिर में हम इसमें डालेंगे मखानास और एक फाइनल हम इसको मिक्स देंगे। आप एक बार इसे ज़रूर बनाएं, I promise आपको ये इतना पसंद आएगा कि हर मॉर्निंग में आप अपने ब्रेकफास्ट में ये पीना चाहेंगे। अगर आपको आज की ये winter स्पेशल milk recipe पसंद आई है तो आपको सुडका यानी कि बेसन दूध भी बहुत पसंद आएगा। उसके भी बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट्स हैं और उसका टेस्ट बहुत बढ़िया है, बिल्कुल बेसन हलवा जैसा। उसका लिंक भी मैं यहाँ दूंगी, आप वो भी ज़रूर चेक करें।